जब इरान की ये मिसाइल फायर की जाती है तो तस्वीरें ऐसी होती है जब इरान की ये मिसाइल अपने टार्गेट पर गिरती है तो धमाखा ऐसा होता है अब यही मिसाइल रूस पहुचने वाली है और समझ लीजिए कि इस मिसाइल को लेकर बात पक्की हो गई है ये है इरान की फतेव 110 मिसाइल अमेरिका इसकी दहशत जानता है इस्रेल इसका खौफ समझता है और अब इसी मिसाइल के जर्ये पुतिन योकरेन को डराना चाहते है रिपोर्ट ये है कि इरान की ये मिसाइल रूस पहुचने वाली है और ऐसा अक्टूबर में ही हो सकता है फतेव 110 को टेस्ट हुए पूरी दुनिया ने बहुत देखा है अब इसकी असली हमले वाली लॉंचिंग भी दुनिया जल्दी देखेगी ऐसा क्यूं होगा इसकी बारे में वाशिंटिन में मौजूद इंस्ट्यूट ओफ स्टडी ओफ वार ने बहुत साफ साफ बात बता दी है 18 अक्टूबर को इरान पर संयोक्त राश्वी की तरफ से लगे मिसाइल और डून बेचने की पाबंदी खत्म हो रही है और उसके बाद इरान अपनी मिसाइल और डून खुलम खुला बेच पाएगा अब सवाल है कि आखिर ये कैसे तै हुआ कि ये मिसाइल वूस खरीदेगा तो जवाब है कि 19 सितंबर को वूस के रक्षा मंत्री सरगेई शोईगू ने इरान का दौरा किया था ये दौरा बहुत सीक्रेट रखा गया हलाकि जो तस्वीर सामने आए उसमें ये साफ हो गया कि सरगेई शोईगू इरान की मिसाइल देखने तेहरान आए इरान ने उनके सामने अपने एक एक हथियार की डीटेल रखी इसमें ड्रोन भी थे और बलेस्टिक मिसाइल भी ठीक वैसे हथियार जो रूस को ये उक्रेन में लड़ने के लिए चाहिए इरान के एरो स्पेस फोर्स के कमांडर ब्रिगेटियर जंडल आमिर अली हाजी जादे साथ साथ थे और वो बता रहे थे कि रूस को क्या क्या लेना चाहिए किस हथियार से उनकी जरूरत पूरी हो सकती है इसमें सबसे खास रही फत्य वन वन जिरो मिसाइल सरगेई शोईगो ने इस मिसाइल को बहुत गोर से देखा उन्हें बताया गया कि ये कितनी खातरनाक और सकीत मिसाइल है और ऐसे हथियार से रूस जेलन्सकी के बड़े बड़े अट्टों को मिट्टी में मिला सकता है सरगेई शोईगो इस मिसाइल को देखकर काफी खुश हो अब इससे ये बात साफ हो रही है कि 18 तारीक को जब इरान की मिसाइल सेल पर पाबंदी हटे तो इसका सबसे बड़ा फाइदा रूस को ही होगा और सबसे बड़ा नुकसान सिर्फ योकरेन को नहीं होगा ये बात भी तै फत्य है 110 मिसाइल को लेकर डर इतना जादा क्यूं है क्यूं है इतना जादा खौफ क्यूं इरान और रूस के दुश्मन बहुत जादा घबराए हुए है इसकी बहुत सी बारीक बाते हैं आपको एक एक करके बताते है इंफरमिशन वाल के जरी आपको समझाने की कोशिश करेंगे कि क्यूं इतना जादा खौफ इस टैक्टिकल शॉर्ट रेंज बैलेस्टिक मिसाइल को लेकर है इरान की ये मिसाइल 300 किलोमेटर की रेंज तक हमला कर सकती है इसकी रेंज 300 किलोमेटर है और 300 किलोमेटर की रेंज में जो भी इसके दारे में आए उसे नेस्त नाबूद कर देगी उसे तबाह कर देती है यानि की short range missile जरूर है यह, short range missile होने के नाते कम दूरी के target पर बहुत बड़ी तबाही मचा सकती है 3,000 kg भाली इस मिसाइल में 500 kg का वारेड है यह 3,000 kg की जो मिसाइल आप देख रहे हैं फतह 1-1-10 500 kg का वारेड ले जाने में सक्षम है यह यानि कि जहां यह मिसाइल गिरती है वहां 500 kg वाले बम का धमाका होता है जो सर्फ और सर्फ अपने साथ तबाही लेकर आता है यह अपने टागिट के 3 मीटर के दायरे में गिरती है और एक बैलेस्टिक मिसाइल का इतना जादा सटीक होना यकीन मानिये बहुत बड़ी बात है यह मिसाइल मिडल इस्ट में अमेरिका के खत्रे को देखते हुए बनाई गई थी और यही बात है जो पुतिन को बहुत जादा इस फते 1110 मिसाइल के बारे में पसंद आ गई है यह मिसाइल इस वक्त हमास के पास है हमास वो इसलामी चर्वपत्थी ओगनाईजेशन है जो की इस वक्त पलेस्टाइन में एक्टिव है और इस्राइली सेना को खदेरने में सक्षम है फते 1110 वाकई बहुत खदरनाक मिसाइल है इस मिसाइल के नएव वर्जन फते 313 इससे पहले अपना प्रैक्टिकल दिखा चुकी है इसी मिसाइल से इरान ने एराक में मिलिटरी बेस पर हमला किया था यह वही मिसाइल है जिससे इरान ने जनरल कास्म सुलिमानी के हथ्याखा बदला लिया था फत्य 313 की रेंज फत्य 110 से जादा है यही वज़े है कि इरान ने एराक में अमेरिका के मिलिटरी बेस पर ये मिसाइल दागी थी इस मिसाइल के धमाकों ने 100 से जादा अमेरिकी फौजियों को जैनी रूप से बड़ी चोट पहुँचाई थी जिससे ट्रामेटिक ब्रेन इंजिरी भी कहते हैं हमले के बारे में दफसील से जानने के लिए पहले देखिए ये मिसाइल क्यों खबरों में है अमेरिका से लेकर यूरप तक मीडिया इसी मिसाइल की बात कर रहा है इस्रेयल में भी यही मिसाइल चर्चा में है पुतिन ने एरान से फटव 1-1-0 को लेकर बाद पक्की कर ली है यूकरेन की मीडिया और सरकारी सोर्स भी अब एरान के इस मिसाइल को लेकर बहुत ज्यादा दैशत में है एरान की ये मिसाइल 2002 में तैयार की गई थी इसका निर्माण 2002 में हुआ था और तब से इसके कई वर्जन बनाये जा चुके है इसका एडवांस 1 वर्जन जो है वो जादा इस्तिमाल किया जाता है इसका आधूनेक और लंबी रेंज वाला वर्जन 313 है इसकी रेंज 500 किलोमेटर से जादा की है यानि की 500 किलोमेटर के दारे में जो भी इसके टागेट पर आता है वो खत्म तबाह हो जाता है और इस मिसाइल ने खुद को साबित करके दिखाया भी है योक्रेन और एज्रेल के इंटलिजन्स रिपोर्ट दाबा कर रही है इसकी रेंज 300 किलोमेटर से जादा है जबसे ये बात इरान के दुश्मनों को बता चली है वो घबराय हुए है जबसे ये बात जैलंसकी को बता चली है वो बहुत दैशतमे है अब उनकी एकी देमांद है कि किसी भी तरह युक्रेन की फोच को ऐसी एर देफेंस से लेस्टी है जो इरान से मेलने वाली ड्रोन और मेसाइल को काउंटर कर सकी सьогоднішній російський обстріл ракетами і дронами теж призвів до нових перебоїв з електрикою але це виправляється відновлювальні роботи тривають तका फोर्मा टरोरों ने दास रोसी नीचोग, नवीच जारस कोलो में श्चे नमाएमों दस्ताट्नी किल्किस्टी सिस्टेम पपो जैलन्सकी को ये बात पता चल गई है कि फते 1-1-0 मिसाइल को रोकना बहुत मुश्किल है और इसमें अमेरिका भी पूरी तरह फेल साबित रहा है इसमें को रोकने में नाकाम रहे थे इरान ने ऐसी करीब 20 मिसाइले दागी थी ये जहां गेरी, वहां ऐसे ऐसे गड़े बने और 100 से जादा अमेरिकी सैनिकों को धमाकों से गहरा सद्मा पहुँचा था ऐसी ही मिसाइल पावर से पुतिन लैस होना चाहते है ता कि वह जैलन्सकी को वो आला सबक सिखाएं जो इरान ने अमेरिका को सिखाया था ये ना सेब जैलन्सकी के लिए खत्रा है बल्कि पश्ची मेश्या में इरान और रूस का एक नया तालमिल तयार कर रहे है जिसका नुक्सान इस्राइल और अमेरिका दोनों को होगा अब इरान के तेवर समझने हैं तो आप दो तज़वीरों को बहुत गोर से देखिएगा इरान ने पहले 19 सितंबर को रूस के रक्षामंत्री सरगेई शोईकू को फतह 110 मिसाइल दिखाई और फिर 22 सितंबर को यही मिसाइल अपने बहुत ही खास परेड में दुनिया को भी दिखाई यह काले रंग वाली मिसाइल फतह 110 को देखाने का मकसद है कि इरान और रूस के दुश्मन काबो में रहें सवाल है कि रूस और इरान साथ आए तो जैलेंस्की क्या करेंगे एर डिफेंस तो ठीक है लेकिन ठककर तो बराबर की होनी चाहिए इसलिए जैलेंस्की के ओपरेशन को भी बहुत गौर से समझेगा जैलेंस्की को अब अटकम्स मिसाइल मिलने जा रही है जो हाइमर्ज जैसे लॉंचर से दागी जाती है इसकी रेंज 300 किलोमेटर होती है अमेरिका से लेकर योकरेन तक तमाम मीडिया और देश की सरकाने अब इसी मिसाइल की बात कर रही है अटकम्स मिसाइल पर अमेरिका ने अभी तक खामूशी बनाय रखी थी लेकिन अब वो ये मिसाइल योकरेन को भीज रहा है अगर जैलन्सकी को ये मिसाइल मिली तो उनके हमले रूस के अंदर तक होंगे और ये युद्ध का दायरा बढ़ाने वाला बड़ा खत्रा हो सकता है अमेरिका को मालूम है कि जैलन्सकी इरान से सप्लाई किये गए शाहिद 136 के आगे लाचार हो चुके हैं और अगर उन्हें फतेव 110 जैसे मिसाइल मिले तो रूस की फाज कैसे क्यों को रौनते हुए आगे बढ़ जाएगी पर एगे शाहिए देशन की इससे पहले एरान के शाहिद 136 के बढ़ आगे शाहिए है ये वाकई बहुत खतरनाक ड्रोन है, जो अकेले हमला नहीं करता, बलकि एक साथ कई ड्रोन लॉंच किये जाते हैं, या अत्मघाती ड्रोन है, इन्हें इरान का कामिकाजे ड्रोन भी कहा जाता है, जो योकरेन की पोजिक्शन पर अटाक कर रहे हैं, देखा जाए, तो इरान अब सीधे तोर पर नहीं, तो एक अलग मोर्चे पर अमेरिका को सबक सिखाना चाहता है, और इसलिए उसने अपनी ड्रोन वाली ताकत रोस को दी है, जब ड्रोन से अटैक होता है, तो आसमान से तबाही बरसती है, ये इसका ओरिजनल वीडियो है, ड्रोन जब ऐसे गिरता है, तो भचने का कोई तरीका नहीं रहता, ये स्वाम अटैक, यानि एक साथ मधुमक्षियों की तरह हमला करते हैं, ये जहां टार्गेट करते हैं, वहीं हमला करते हैं, ऐसे ही हत्यारों की सबसे बड़ी प्रयोग शाला बन चुका है योकरे, इरान ऐसे युद में एक दिला चुके हैं। और नेटों को बहुत धक्का पहुचा सकती है। इरान से निकाली गई आग अब योकरेन में नए शोले भड़काने वाली है और पुतिन इसके लिए पूरी तरह तयार हो चुके हैं।